मित्रों, पिछले सेशन के अंदर हमने देख लिया fractional reserve, money multiplier, inflation और डिफ्लेशन से लड़ने के लिए आरबीआई ने किस प्रकार की मॉनेटरी पॉलिसी बनानी चाहिए। अब उन सब रणनीतियों को लागू करने के लिए असल हथियार जो यूज किए जाते हैं, the tools of monetary policy, वहां पर सबसे पहले हम देखेंगे क्वांटिटेटिव टूल्स, जिसके अंदर SLR, CRR and incremental CRR, जो अभी के इस वीडियो का विषय है। मित्रों, जब आप बैंक में पैसा डिपॉजिट करते हैं, for you is it it is a financial asset, लेकिन बैंक के लिए तो वो लायबिलिटी है, क्योंकि आपको ब्याज मुद्दल के सहित पैसा वापस करना है। सो, ये बैंक की बैलेंस शीट और उसके अंदर लायबिलिटीज तीन प्रकार की होती है। First is time liabilities. For example this fix deposit, cumulative deposit, recurring deposit, staff security deposit, cash certificate वगैरह वगैरह। ये सारे क्या प्रोडक्ट हैं? आप वहां पर पैसा डालेंगे तो एक साल, पांच साल, वो तय समय सीमा के बाद ही वो पैसा आपको इतने ब्याज के साथ वापस किया जाएगा। कानूनन बैंक उस समय से पहले आपको पैसा देने के लिए बाध्य नहीं है। These are time liabilities. लेकिन इन प्रैक्टिस क्या होगा कि आपको मान लीजिए पांच साल का फिक्स डिपॉजिट है और दूसरे ही साल वापस ले लेना है, तो वो आपको उतना ब्याज कम देंगे या पेनल्टी में थोड़ा पैसा काट के आपको दे दिया जाएगा। So those are time liabilities. 2015 में आरबीआई ने एक नई कैटेगरी यहाँ पर अप्रूव की, जिसे बोला जाता है अनब्रेकेबल एफडी। मतलब पांच साल की एफडी तो वो पांच साल बाद ही आप निकाल सकते हैं, उससे पहले भले आप राजी हो कि मेरा ब्याज का पैसा काट लेना, पेनल्टी दे देना, still banks will not give it back to you. लेकिन शर्त यह है कि इस प्रकार की अनब्रेकेबल एफडी टाइप के प्रोडक्ट अगर बैंक बैंक देता है तो वहां पर उसने ब्याज ऑर्डिनरी फिक्स डिपॉजिट से ज्यादा देना पड़ेगा। खैर, for you these are all financial assets, but bank के लिए it is their time liability. उससे विपरीत कुछ होती है बैंक की demand liabilities. For example current account which is meant for the businessman. वहां पर बिजनेसमैन जो पैसा डिपॉजिट करेगा तो बैंक उसको ब्याज नहीं देगी, लेकिन बहुत सारे सर्विसेज ऑफर किए जाएंगे। उसके ऊपर विड्रॉवल एंड डिपॉजिट की कोई लिमिट नहीं होगी, उसे ज़्यादा चेक बुक और वगैरह के अंदर सुविधाएं होंगी, और उसके खाते में पैसा ना भी हो तो भी ओवरड्राफ्ट के स्वरूप में उसे पैसा निकालने की अनुमति होगी। So like that there is one current account. तो ये करंट अकाउंट उद्योगपति के लिए तो उसकी फाइनेंशियल एसेट है, but for bank it is their demand liability, क्योंकि मन चाहे तब वो मुंह उठा के आ सकता है और अपना पैसा निकलवा सकता है। Same goes for saving account and demand draft. उसके आगे मान लीजिए मैंने पांच साल के लिए फिक्स डिपॉजिट किया है, so that is bank's time liability. लेकिन पांच साल बाद, पांच साल और एक महीना, दो महीना, तीन महीना, जब ये ओवरड्यू बैलेंस हो जाएगा, then it it becomes demand liability of bank. क्यों? उसके बाद तो मैं मुंह उठा के कभी भी जाके पैसा अपना मांग सकता हूँ। Same logic, unclaimed deposits are also demand liability of a bank. And lastly other liabilities. ये आपके टाइम डिपॉजिट, डिमांड डिपॉजिट के ऊपर जो ब्याज चढ़ रहा है वो सारा बैंक के कहाँ पर गिना जाएगा? It is other liability of the bank, interest accrued on deposits. उसी प्रकार बैंक को जो मुनाफा हुआ उसमें से उसने शेयर धारकों को डिविडेंड देना है, तो अनपेड डिविडेंड वो भी लायबिलिटी है, gold borrowed that is also liability, so on and so on. खैर बैंक की परीक्षाओं के लिए ज्यादा रिफाइन आपने पढ़ना पड़ेगा, फॉर our purpose इतना क्लासिफिकेशन पर्याप्त है।
मान लीजिए आज शुक्रवार है और अपनी बैंक के अंदर कुछ ऐसा सीन बन रहा है कि बैंक की डिमांड लाइबिलिटीज मतलब करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट वगैरह के अंदर कुल मिला के डिपॉजिट कितनी है तो 70 करोड़ रुपीस, जिसमें से 20 करोड़ लोगों ने निकाल भी लिए हैं, कुछ जरूरत होगी चेकबुक वगैरह से, सो बचा कितना 50 करोड़। उसके सामने बैंक की time liability such as fix deposit, recurring deposit वगैरह में कुल मिला के डिपॉजिट कितना है 60 करोड़ रुपीस, जिसमें से लोगों ने अपना कुछ की मैच्योर हो गई होंगी, उन्होंने वापस निकाल लिया होगा, तो 10 करोड़ चले गए, तो नेट कितना बचा 50। तो मतलब net demand and time liability कितनी हुई 50 करोड़ प्लस 50 करोड़ मतलब 100 करोड़ रुपीस। तो ये 100 करोड़ that is our NDTL, बराबर अपनी टाइम एंड डिमांड लाइबिलिटीज के हिसाब से मैंने सैंपल के लिए ये दिखाया कि 100 करोड़ अपनी NDTL है। अब वहां से 4 करोड़ रुपए बैंक ने एक तरफ रख देने हैं एज cash reserve ratio. वो पैसा बैंक किसी को उधारी में नहीं दे सकती, ब्याज पे नहीं दे सकती, उसका सोना नहीं खरीद सकती, गवर्नमेंट सिक्योरिटी नहीं, कहीं पर निवेश नहीं कर सकती, बस एक तरफ रख देना है, मतलब उस पर उसे कोई प्रॉफिट मिलेगा नहीं। ये cash reserve ratio है। अब प्रश्न ये आरबीआई ऐसा कैसे प्रिस्क्राइब कर सकती है? How does RBI get this power? Answer is under the Reserve Bank of India Act 1934 schedule commercial bank के ऊपर आरबीआई इस प्रकार का CRR लागू कर सकती है, ऐसा उस कानून के अंदर ही बोला गया है। उससे विपरीत जो नॉन शेड्यूल बैंक है या कोऑपरेटिव बैंक है उनके ऊपर भी आरबीआई ये लागू कर सकती है। Those powers are given under the Banking Regulation Act 1949। तो उस हिसाब से ये सभी बैंकों के ऊपर आरबीआई ने ये नियम किया है कि जितना पैसा आता है NDTL में उसका 4% you have to keep aside. अब स्वाभाविक बाय डिफॉल्ट इसके ऊपर बैंक को कोई मुनाफा होगा नहीं, लेकिन कुछ वर्ष ऐसे गए जब आरबीआई ने उसके ऊपर बैंकों को ब्याज दिया था। खैर, but by by default no profit involve here. इसके अलावा ये अपना 100 करोड़ NDTL, उसमें से 20.5% मतलब 20 करोड़ 50 लाख रुपए बैंकों ने लिक्विड एसेट्स के अंदर रखने होंगे। लिक्विड एसेट्स के अंदर आएगा कैश, 100% लिक्विड है, गोल्ड वो भी तुरंत हम उसको बेच के पैसा निकलवा सकते हैं, एंड आरबीआई अप्रूव्ड सिक्योरिटी जैसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी, ट्रेजरी बिल्स, अलग अलग सरकारी निगमों के डिबेंचर, बॉन्ड वगैरह अगर आरबीआई अनुमति दे तो इन सब के अंदर बैंकों ने रखना होगा। अगेन वही प्रश्न, ये इस प्रकार का नियम करने का आरबीआई को सत्ता किधर से मिला? The answer is Banking Regulation Act 1949। और क्योंकि ये कानून के तहत आरबीआई ने ये प्रिस्क्राइब किया है कि you have to deposit this many percentage of your NDTL in the liquid asset, इसलिए क्योंकि कानूनन है इसलिए बोला गया स्टैट्यूटरी liquidity ratio. अब स्वाभाविक है यहाँ पर बैंक को कुछ मुनाफा हो सकता है, फॉर एग्जांपल गोल्ड या गवर्नमेंट सिक्योरिटी में डाला तो आगे चल के वो पैसा आपको थोड़ा उस पर ब्याज मिल जाएगा, सोना है उसका दाम बढ़ गया तब आप बेचेंगे, कुछ माल मिल जाएगा। So there is some profit involve in the SLR. अब प्रश्न, बैंक को इस प्रकार के नियम क्यों किए हैं आरबीआई ने?
एक तो कारण सीधा है कि वो using this fractional reserve system और उस प्रकार से ये मनी मल्टीप्लायर इफेक्ट लिक्विडिटी को एक्सपांड करने के लिए, श्रिंक करने के लिए आरबीआई इसको इस्तेमाल कर सकती है। और दूसरा कारण, मान लीजिए बैंक के पास 100 करोड़ रुपए ऐसे आ रहे हैं NDTL में और वो सभी 100 करोड़ 10 साल के लिए किसी को लोन में दे दे, तो फिर दूसरे दिन जब डिपॉजिटर अपने पैसे कुछ उठाने के लिए आए, कुछ खरीदारी करनी है एक्स वाई जेड, तो उस वक्त बैंक के पास कुछ पैसा होगा नहीं, right? So they have to maintain some liquidity. Third reason, मान लीजिए मैं व्हाट्सएप के ऊपर अफवाह फैलाना शुरू कर दूं कि आईसीआईसीआई ने विजय माल्या को लोन में पैसे दिए थे और उसके चलते वो उसका पूरा बैंक एकदम कमजोर पड़ गया है। सो ऑब्वियसली ऐसी अफवाह चलेगी तो लोग अचानक से आईसीआईसीआई बैंक के सामने लाइन खड़ी हो जाएगी कि हमारे पैसे वापस दो, पैसे वापस दो। So in that case bank के पास कुछ लिक्विड एसेट के अंदर होगा तो तुरंत उसको वो कैश में तब्दील करके टेम्पररीली कुछ एडजस्ट कर सकता है। So because of this reasons इस प्रकार से लोग दौड़ के चले आए और हमारा पैसा वापस करो, उसे बोलते हैं bank runs. To protect against such bank runs ये CRR SLR प्रिस्क्राइब किया जाता है। उसी के ऊपर एक आसान सवाल बनाते हैं, assertion. Under the SLR norms RBI requires the banks to hold certain share of their resources in liquid assets such as cash, gold, government bonds. सही है। Reason, SLR performs a prudential role during unexpected demand from depositors by quickly liquidating these assets. वो भी सही है। और दूसरा वाक्य पहले को एक्सप्लेन करता है। So both are correct and R explains A. मान लीजिए आज शुक्रवार है और आपकी बैंक के अंदर NDTL 100 करोड़ रुपए है, तो इसके ऊपर 4 करोड़ CRR के और 20 करोड़ 50 लाख SLR के कब मेंटेन करने हैं? आप एक फोर्टनाइट जाने दो, मतलब 15 दिन, तो उसके बाद वापस आएगा शुक्रवार, उसके बाद वाली फोर्टनाइट 15 दिन तक आपने ये इतना रेशियो मेंटेन करना है इस वाले के हिसाब से, मतलब CRR and SLR have to be maintain with a lag of one fortnight. और वहां पर भी ये 4 करोड़ CRR हमने गिना तो ऐसा नहीं कि 15 दिन तक 1 2 3 4 रोज 4 करोड़ मेंटेन करना है continuous, no, up to 90% of that amount you have to maintain. बाकी 10% हो सकता है कि अचानक से ज़्यादा कस्टमर की डिमांड आ जाए तो वो थोड़ा पैसा यहाँ से आप कस्टमर को दे भी सकते हो। अब ये रिजर्व रेशियो इस प्रकार से आज की तारीख में है, CRR SLR आप समेशन करें तो पता चलेगा कि जितना डिपॉजिटर के पास से पैसा आ रहा है उसका नियरली 25% ये बैंक वालों ने एक तरफ रख देना है और बाकी का 3/4 हिस्सा वो लोन में उसने घुमाना है। और स्वाभाविक है वो ऊंचे ब्याज पे घुमाएंगे और बीच में उनका प्रॉफिट मार्जिन होगा, दैट इज कॉल्ड स्प्रेड. अभी के लिए इतना है कि 25% एक तरफ रखना है। इंदिरा और राजीव गांधी के समय में this used to be very high कि CRR 15 टका रहता था, SLR 38%, तो मतलब कुल मिला के 53% जितना पैसा आ रहा है उसका आधे से ज़्यादा पैसा तो आप बैंक ने एक तरफ ही रख देना पड़ता था और बाकी का ही वो लोन में घुमा सकते हैं। So when the reserve ratios are very high like this, 50 टका या उससे भी ज़्यादा, तो वो Economy को कैसे नुकसान करता है? फर्स्ट, क्योंकि बैंकों के पास लोन में घुमाने के लिए पैसा कम है and they want to maintain a certain profit margin, तो वो बहुत ऊंचे दाम में ब्याज, ब्याज में पैसा घुमाएंगे। So loans are very expensive, तो बिजनेस एक्सपांशन हो नहीं पाएगा और उद्योगपति को भी चाहेगा तो भी वो लोन में पैसा लाने की उसकी हिम्मत नहीं होगी। अब बिजनेस एक्सपांड होगा नहीं तो एक्सपोर्ट अपने बढ़ेंगे नहीं, नई नौकरियां खड़ी होंगी नहीं। अब नई नौकरियां खड़ी नहीं होंगी तो इनकम टैक्स कलेक्शन भी स्वाभाविक है कम आएगा। आपका एक्सपोर्ट कम हो रहा है तो उस हिसाब से कस्टम ड्यूटी में पैसा कम आएगा, बिजनेस ज़्यादा बढ़ नहीं रहे हैं तो एक्साइज ड्यूटी में कम आएगा, इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर भी इस प्रकार से। सो अल्टीमेटली गवर्नमेंट का टैक्स कलेक्शन में पैसा कम आने लगेगा। और फिर भी उसके सामने राजीव और इंदिरा के नाम पे अगर कोई योजनाएं चलानी है then government will have to borrow money, तो सरकार की फिजल डेफिसिट भी बढ़ती जाएगी। और साथ ही साथ क्योंकि एक्सपोर्ट अपने कम हो रहे हैं तो करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ती जाएगी। और ये सभी चीज़ें उनकी एक नकारात्मक असर जिसके चलते हमको ये बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस देखने को मिलता है। खैर, तो बीओपी क्राइसिस के ऐसे बहुत सारे कारण थे, लेकिन उसमें से एक बड़ा कारण ये भी था, हाई रिजर्व रेशियो। उसके बाद ये BOP crisis and then LPG reforms, साथ ही साथ बैंकिंग सेक्टर में रिफॉर्म करने के लिए एक नरसिम्हन कमेटी बनाई गई और उसने भी यही बात करी कि ये CRR SLR को कम करने की आवश्यकता है। आरबीआई और सरकार ने वो बातें मानी और धीरे धीरे कम किया गया। CRR का भारत के अंदर क्या ट्रेंड रहा? 1990 के अंदर ये बहुत ऊंचे 15% था, फिर because of this Narasimhan committee धीरे धीरे आरबीआई ने ये कम करना शुरू किया। सो 9%, देन 8%, 5%, फिर वापस ये सबप्राइम क्राइसिस और उसके बाद लगा कि बैंक रन या कोई डिस्टेबिलिटी आ सकती है तो थोड़ा बढ़ा के 6% कर दिया। फिर 2014 में वापस 4% और अभी के समय में 4% ही चल रहा है। अब सोच के बताइए मित्रों कि CRR 15% है एंड 4% है, इन दोनों में से which rate will give highest money supply M1? सोचिए। लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था कि every R reserve will generate 1 upon R new money. तो जब 4% CRR होगा तो मतलब फ्रैक्शन के हिसाब से 1 upon twenty five, so when R is 1 upon twenty five तो 1 अपॉन आर क्या होगा, 1 अपॉन 1 अपॉन 25, मतलब 4% reserve ratio it will generate 25 times new money, money multiplier. तो स्वाभाविक है ये आंकड़ा जितना कम होगा उतना ही ज़्यादा मनी मल्टीप्लायर होगा। तो 15% से ज़्यादा 4% CRR होगा तब मनी मल्टीप्लायर और मनी सप्लाई बड़ा होगा। मैंने आपको ये भी बताया कि CRR लागू करने की सत्ता आरबीआई को कहां से मिलती है, अंडर द आरबीआई एक्ट। अब वहां पर शुरू में नियम ये था कि CRR 20% से ज़्यादा नहीं हो सकता और 3% से कम नहीं हो सकता। So ceiling and floor were prescribe like this. लेकिन 2007 के अंदर ये नियम बंद कर दिया गया, तो अब आरबीआई को छूट है, वो मन चाहे उतना CRR प्रिस्क्राइब कर सकती है।
The second is statutory liquidity ratio SLR. ये किन के ऊपर लागू होता है? सभी प्रकार के बैंक के ऊपर, मतलब commercial bank भी और कोऑपरेटिव बैंक भी। लेकिन कोऑपरेटिव बैंक के अंदर the lowest rung that is primary agriculture cooperative society at the village level, उनके ऊपर लागू नहीं होता है। मतलब हायरार्की के स्वरूप में सभी प्रकार के बैंकों को SLR मेंटेन करना पड़ता है अप टू डिस्ट्रिक्ट लेवल के कोऑपरेटिव बैंक, जिनको हम सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक बोलते हैं, वहां तक के सभी बैंकों को ये SLR चीज माननी पड़ती है। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के अंदर जो डिपॉजिट लेती हैं इस प्रकार की एनबीएफसी, जिन्हें बोलते हैं एनबीएफसी डैश डी, उनके ऊपर भी SLR लागू होता है। अब ये सभी बैंकों पे और इस प्रकार की डिपॉजिट लेने वाली एनबीएफसी पे आरबीआई चाहे तो अलग-अलग लेवल के SLR प्रिस्क्राइब कर सकता है। खैर अभी के लिए केवल फोकस करते हैं शेड्यूल commercial banks, मतलब ये मोटे-मोटे जो बैंक हैं एसबीआई, एक्सिस बैंक वगैरह, उनके ऊपर SLR कितना है। बीओपी क्राइसिस से पहले तो आरबीआई बहुत ऊंचा SLR रखता था 38.50%, लेकिन फिर नरसिम्हन कमेटी की सिफारिशों को ध्यान में रखते हुए धीरे-धीरे कम करना शुरू किया। तो 2015 तक आते आते हो गया 22%, फिर 2015 और उसका फोर्थ क्वार्टर वहां पर ये था 20.50%। उसके बाद आरबीआई ने ये कहा कि अब से लेके मार्च 2017 तक हर एक क्वार्टर के अंदर हम SLR के अंदर 0.25% की कटौती करेंगे। तो ये देखिए 2015 का चौथा क्वार्टर, उसके बाद क्या आएगा 2016 का फर्स्ट क्वार्टर, तो 0.25% की कटौती की गई तो 21.50 से हो गया 21.25। फिर दूसरा क्वार्टर तो 21.25 से हो गया केवल 21%, फिर वहां 0.25 और काटा तो 20.75, और फिर आगे चलते चलते 2016 और उसका फोर्थ क्वार्टर मतलब जनवरी से लेके मार्च 2017 तब बाकी रिमेनिंग काट लिया तो 20.50%, that is the latest SLR। अब प्रश्न ये CRR SLR की मदद से हम महंगाई और डिफ्लेशन के सामने कैसे लड़ सकते हैं। सबसे पहले महंगाई इन्फ्लेशन, तो उससे लड़ने के लिए मैंने आपको पिछले सेशन में बताया we have to pursue tight money policy या डियर मनी पॉलिसी। अब यहां पर अगर महंगाई है तो उसे लड़ने के लिए आपने क्या करना है, you have to decrease the money supply. तो उसके लिए क्या करेंगे, आसान है, CRR SLR है, आप उसको बढ़ा दिए तो ऑटोमेटिकली मनी मल्टीप्लायर कम हो जाएगा और उस प्रकार से लिक्विडिटी एक्सेस जो है वो एब्जॉर्ब हो जाएगी। सो देन ऑटोमेटिकली इन्फ्लेशन से लड़ाई हो गई अपनी। उसके विपरीत अगर डिफ्लेशन से लड़ना है तो क्या करोगे, बस इधर जो याद रह गया उसका उल्टा ही बोलना है। To fight against deflation we have to pursue easy money policy या चीप मनी पॉलिसी, जहां पर कि हमने मनी सप्लाई को बढ़ाना है। मनी सप्लाई बढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे, CRR SLR को कम कर दो तो अपने आप बैंकों के पास लोनेबल फंड्स बढ़ जाएंगे और वो ज़्यादा पैसा लोन में घुमा सकते हैं, ब्याज दर कम आ जाएंगे, लोग ज़्यादा खरीदारी करेंगे, so on and so on. तो आसान है, CRR SLR से महंगाई से लड़ना है यू इंक्रीज, डिफ्लेशन से लड़ना है तो यू डिक्रीज, हो गया।
2015 की प्रीलिम में एक प्रश्न पूछा गया, अगर आरबीआई SLR के अंदर 50 बेसिस पॉइंट्स मतलब पॉइंट फिफ्टी परसेंट की कटौती करती है तो क्या होगा? भारत का जीडीपी ड्रास्टिकली बढ़ जाएगा, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ज्यादा कैपिटल भारत के अंदर लेके आएंगे, उसके चलते हुए बैंकिंग सिस्टम में लिक्विडिटी एकदम से कम हो जाएगी, या फोर्थ, शेड्यूल commercial banks में कट देयर लेंडिंग रेट्स। हमने जो पढ़ा उससे आसान है, जवाब होना चाहिए डी। एक और बात, अगर यहां पर ऐसा लिखा होता schedule commercial banks must cut their lending rates, तो ये जवाब भी गलत हो जाता। वाई? क्योंकि आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी में कुछ बदलाव करे तो बैंक अपने आप ही लोन का पैसा सस्ता कर देंगे, दैट इज, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। एक और प्रश्न ट्राई करते हैं। इनफॉर्मल लेंडर्स जैसे ये मनी लेंडर्स, रॉफ वगैरह, they reduce the efficacy of monetary policy. Efficacy मतलब अगर मैं कोई दवाई ले लूं और मेरा बुखार कम हो जाए, देन आई विल से कि ये paracetamol is showing efficacy for temperature control. तो उसी प्रकार आरबीआई अगर CRR, SLR या कुछ भी बदलाव करती है और उसके सामने इन्फ्लेशन या डिफ्लेशन से लड़ाई हो जाए, देन वी विल शो से कि एफिकेसी है इसका। सो द असर्शन इज ये इनफॉर्मल लेंडर्स, रॉफ, बनिया, इन सब के चलते मॉनेटरी पॉलिसी की एफिकेसी कम होती है। Reason, informal lenders are not required to maintain CRR and SLR. सोचिए क्या जवाब होगा। The answer is both statements are correct and R explains A. क्यों? क्योंकि ये इनफॉर्मल लेंडर्स, रॉफ, शाहूकार, इन सबको CRR, SLR मेंटेन नहीं करना पड़ता, तो ऊपर से आरबीआई भले CRR, SLR में कुछ भी बदलाव करे, इनके हाथ में जो पैसा है उसके ऊपर वो shrink and expand money multiplier effect दिखेगा नहीं। इसके चलते मॉनेटरी पॉलिसी की इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन के सामने लड़ने वाली जो एफिकेसी है वो कम हो जाती है। So both are correct and R explains A. अब यहाँ पर कुछ लोग बाल की खाल खींचना शुरू कर देते हैं कि इधर तो केवल CRR, SLR लिखा, लिखा है, रेपो रेट और इन सब की बात नहीं है, देयरफॉर दूसरा वाक्य पूर्ण, संपूर्ण रूप से पहले को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, therefore we can not say this. UPSC के अंदर जो असर्शन रीजनिंग पूछे जाते हैं, आप पाएंगे कि हाँ वो कठिन होते हैं, बट इतनी बाल की खाल भी वो भी नहीं खींचते हैं। सो बस ये इतना सेट हो गया तो आप समझ लीजिए कि ये दोनों सही है और दूसरा पहले को एक्सप्लेन कर रहा है। तो मित्रों अब तक हमने पढ़ लिया कि SLR क्या है, CRR क्या है। अब ये नोटबंदी के बाद एक नई चीज आ गई है, Incremental CRR. अब ये क्या चीज है? हम वापस अपनी चिल्ड्रंस बैंक ऑफ इंडिया देखते हैं, जहां डेक्स्टर ने कुछ पैसा जमा कराया था। हमने सबसे पहले वाले एग्जाम्पल में देखा था कि वहां पर ये net demand and time liability कुल मिला के कितनी थी, 100 करोड़ रुपए थी। अब उसके बाद ये मान लीजिए 8 नवंबर 2016 के अंदर 500 और 1000 के स्पेशल बैंक नोट्स उनको डीमोनेटाइज कर दिया गया। तो शर्त क्या थी कि आपने ये पुराने नोट बैंकों में जाके, पोस्ट ऑफिस में जाके, आरबीआई में जाके जमा कराने हैं। तो उसी प्रकार अपनी ये जो चिल्ड्रन बैंक ऑफ इंडिया है, स्वाभाविक है वहाँ डिपॉजिट के रूप में ढेर सारा पुराने नोट आना शुरू हो जाएंगे। So plus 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 that means कि बहुत सारा पैसा आ रहा है। और साथ ही साथ आरबीआई ने नियम किए थे कि हर महीने आप ये अकाउंट में से पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार या उस प्रकार से बैंक से और एटीएम से इससे ज़्यादा पैसा निकाल नहीं सकते। तो मतलब डिपॉजिट में तो ढेर सारा पैसा आ रहा है because of नोटबंदी, लेकिन विड्रॉल के ऊपर सीलिंग है। तो स्वाभाविक है इस केस में अपना NDTL बहुत बड़ा हो जाएगा, हो सकता है कि 100 करोड़ से बढ़ के सीधा 1000 करोड़ हो जाए। अब इस केस के अंदर सिस्टम में कुछ समस्याएं आ सकती हैं। समस्या क्या थी कि भाई Demonetization के चलते NDTL बहुत बड़ा हो गया, एक्सेस NDTL. अब ये सिस्टम में समस्या कैसे कर सकता है? मान लीजिए धृतराष्ट्र की तरह आरबीआई ये बोले कि we will maintain status quo, हमें कुछ नहीं करना है, जो आता है आने दो, जो चलता है चलने दो, CRR SLR में हम कोई बदलाव नहीं करेंगे। In that case what will happen, ये जो अचानक से 100 करोड़ के बदले 1000 करोड़ का NDTL हो गया, तो बैंकों ने तो ये पैसा, क्योंकि सेविंग अकाउंट या फिक्स डिपॉजिट में आपने रखा है तो they have to pay you interest, है ना। तो बैंक तो अब चाहेंगे कि मैं जल्द से जल्द ये पैसा लोन में घुमाना शुरू कर दूं। और उसी होड़ में ये भी हो सकता है कि जो 15 या 20 टका पे आपको बाइक लोन मिलता था, अब वो जल्दी जल्दी लोन में पैसा घुमाना है ये करके ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए बैंक वाले हो सकते हैं कि अपने लेंडिंग रेट्स कम करके सिर्फ 2 टके 5 टके पे आपको होम लोन्स, व्हीकल लोन्स देना शुरू कर दें। तो एक्सेस NDTL के चलते अगर अचानक से इस प्रकार से लेंडिंग रेट कम हो जाएंगे, then it will create problems. जनता ढेर सारा पैसा उधारी में लेके आएगी कि सस्ते ब्याज में है और उससे हम जमीन खरीद लेंगे, उससे हम गोल्ड में निवेश कर देते हैं और फिर आगे चल के जब दाम बढ़ेंगे तो हम बेचेंगे और बहुत सारा मुनाफा करेंगे। इस प्रकार से लोन की मदद से ये बिजनेस नहीं करें, this people will involve indulge in speculative investment. तो ये Economy को डिस्टेबलाइज कर सकता है। स्पेशली इस प्रकार से लोन में पैसा लेके अगर जनता सोना खरीदना शुरू करे, जितना हम ज़्यादा गोल्ड आयात करेंगे अपना करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ता जाएगा। फिर कुछ क्रिएटिव पीपल वो भारतीय बैंकों से सस्ते ब्याज में पैसा उधारी में लेंगे और वही पैसा फिर डॉलर में या किसी और फॉरेन करेंसी में तब्दील करा के बाहर ले जाना शुरू करेंगे कि हम विदेश में कहीं पर इसे निवेश करते हैं जहां पर ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है। So again outflow of our currency, right. So ये मतलब गोल्ड का इंपोर्ट और सामने ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट हम लोग बाहर करना शुरू कर दें तो इसके चलते rupee dollar, rupee foreign currency के बीच मिसमैच मिसमैच जो होगा, ultimately it will weaken our Indian rupee. उसके हिसाब से फिर अपना क्रूड ऑयल इंपोर्ट करना महंगा हो जाएगा और पूरी Economy के अंदर बहुत बड़ा इन्फ्लेशन का समस्या हो सकता है। So therefore we must not allow this to happen. अब इससे लड़ने के लिए आरबीआई ने क्या करना पड़ेगा? They have to do something to absorb this excess liquidity that was created because of demonetization. उसका एक रास्ता ये हो सकता था कि SLR जो अभी करीब 20 परसेंट है, मान लो आरबीआई उसको बढ़ा के कर देती 40 परसेंट, है ना, ताकि उतना पैसा बैंक वाले लोन में ना घुमा सके, एक तरफ अलग से रखना पड़े, ताकि अचानक से ये लोन के ब्याज दर सस्ते ना हो जाए। ऐसा करने में दिक्कत है। SLR मैंने आपको समझा है तीन तरह से रख सकते हैं, कैश में, लेकिन बैंकों को उसमें तो मुनाफा नहीं है, गोल्ड में या गवर्नमेंट सिक्योरिटी में। अब गवर्नमेंट सिक्योरिटी तो इतनी सारी होंगी नहीं कि बैंक उसमें निवेश कर सके, है ना, अचानक से Demonetization हुआ है, और गोल्ड में उनको निवेश करने का it is not desirable, otherwise उतना सारा अपना करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ने लगेगा। तो ये SLR को बढ़ा देना वो वाजिब नहीं होगा। तो फिर क्या कर सकती है RBI? They could increase the CRR कि अभी जो चार परसेंट था उसके बदले बढ़ा के सीधा फोर्टी परसेंट कर दे दे। हाँ, इसमें बैंक को नुकसान होता, क्योंकि स्टेट बैंक में जितना डिपॉजिट आ रहा है उसका इतना सारा पैसा अगर एक तरफ रख देना है, लोन में घुमा नहीं सकते और कोई प्रॉफिट मिलेगा नहीं, then they will make losses. लेकिन अब कुछ भी रास्ता दिख नहीं रहा था, इसलिए रिजर्व बैंक ने ये नियम किया कि थोड़े समय के लिए हम CRR को एकदम बढ़ा देते हैं और फिर आगे चल के ये जो एक्सेस NDTL है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए हम कुछ अलग प्रकार के बॉन्ड इशू कराएंगे and like that we can manage this thing. तो वो जो चीज निकल के आई उसे बोला गया Incremental CRR. एब्सोल्यूट CRR नहीं है। एब्सोल्यूट CRR कब बोलते? मान लीजिए Demonetization के बाद वाला जो शुक्रवार था, तब आपकी बैंक में जितने भी करोड़ों रुपए थे उसके ऊपर अगर आरबीआई बोल देता कि you have to maintain hundred percent CRR, तो हंड्रेड परसेंट CRR का मतलब क्या होता? Money multiplier will become one. और इन अ फंक्शनल Economy, अगर Economy को फंक्शनल रखना है तो it has to be greater than one, है ना, तो ये तो वाजिब नहीं होगा। Economy will come to a standstill if CRR is kept at hundred percent. तो एब्सोल्यूट CRR हंड्रेड परसेंट आरबीआई ने नहीं बोला, वो कुछ और नया जुगाड़ लेके आए कि Demonetization वाले जो हफ्ते में जब फ्राइडे आया, मान लीजिए अपनी चिल्ड्रंस बैंक ऑफ इंडिया के अंदर एक हज़ार करोड़ रुपए NDTL था, तो उसके बाद की फोर्टनाइट वापस शुक्रवार आएगा और उसके बाद वाली फोर्टनाइट, वो जो दूसरी सेकंड वाली फोर्टनाइट है वहां पर तो ये एक हज़ार करोड़ के सामने फोर परसेंट CRR तो मेंटेन करना ही है जो कानूनन तय था। तो सौ के ऊपर चार करोड़, तो एक हज़ार के ऊपर कितना करोड़, चालीस करोड़ CRR एक तरफ बैंकों ने रख देना है, वो लेंडिंग में नहीं यूज कर सकते। इसके उपरांत आरबीआई ने ये बोला कि आप अपनी बैंक का 16 सितंबर से लेकर 11 नवंबर तक के टाइम पीरियड में NDTL कितना था वो निकालो। मान लीजिए निकाला 400 करोड़ रुपए, पता चला अपनी बैंक का, उस NDTL का 100 percent you have to maintain as CRR. तो 400 करोड़ का 100 परसेंट कितना होगा, 400 करोड़। तो उतना आपने अलग से तो रखना है, मतलब 40 करोड़ तो अपने कायदेसर वाले CRR, उसके उपरांत ही 100 परसेंट Incremental CRR पुरानी तारीखों का NDTL निकाल के वो आपने रखने हैं। तो उस प्रकार से 400 करोड़ और आपने रखने हैं।
पूरी जिंदगी के लिए नहीं, एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए 26 नवंबर से लेके 10 दिसंबर 2017 तक। तो ये जो बाकी वाला था उसे बोला गया incremental CRR based on the old dates. तो अगर इफेक्टिवली हम गिनना शुरू करें तो 40 करोड़ कायदे से अपने 4% के हिसाब से और पुराना 100% के हिसाब से ये, तो 1000 करोड़ की NDTL के ऊपर हम करीब 440 करोड़ रुपए एक तरफ CRR में रख रहे हैं। सो इफेक्टिवली 44% CRR अपना हो गया। तो उस हिसाब से बैंक लोन में पैसा कम घुमा पाएगी और अचानक से वो मतलब ब्याज दर नीचे आएंगे नहीं, Economy डिस्टेबिलाईज होगी नहीं। अब प्रश्न ये ऐसा ऐसा करके उल्टा क्यों लेके आए, सीधा ही बोल देना था कि ये Demonetization वाले के बाद में जो फ्राइडे था उसके ऊपर आप पचास टका या 44% CRR मेंटेन करो, ऐसा क्यों नहीं बोला? Because RBI को खुद को ये अंदाजा नहीं था कि Demonetization के बाद कितना ब्लैक मनी वापस आएगा और कितना ब्लैक मनी डिस्ट्रॉय हो जाएगा, इसलिए ये फ्राइडे के ऊपर तो वो गिन के नहीं बोल सकते थे। देयरफॉर पुरानी तारीखों पे बोला गया कि 16 सितंबर से लेके 11 नवंबर के बीच में जो NDTL था उसके हिसाब से 100% इधर मेंटेन करना है। एक और समस्या, इसकी डेडलाइन तो थी 10 दिसंबर 2017, उसके बाद तो बैंक वाले ये 400 करोड़ भी लोन में घुमाना शुरू कर देंगे, है ना। तो अगेन अपना समस्या तो खड़ी ही रही कि अचानक से ब्याज दर सस्ते हो जाएंगे, ऐसा ना हो पाए इसलिए आरबीआई ने अलग से मार्केट स्टेबिलाईजेशन स्कीम एमएसएस उसके अंदर नए प्रकार की सिक्योरिटी इशू की और ये पूरा एक्सेस उनसे एब्जॉर्ब कर लिया। वो क्या था आगे अभी हम इसी लेक्चर में देख रहे हैं। तो मित्रों हम लोग पढ़ रहे थे Monetary Policy के हथियार, वहां पर ये SLR, CRR and incremental CRR पढ़ लिया। अभी आगे बढ़ते हैं and this open market operation and market stabilization scheme, ये दोनों चीज को पढ़ते हैं।